Hi everyone, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज के वीडियो में हम क्या सीखेंगे? आज हम करने वाले हैं क्लास सिक्स का लर्निंग साइंस की बुक से chapter number three fibre to fabric. काफ़ी इजी चैप्टर है, आसानी से समझ आ जाएगा। All credit goes to writer as well as the publisher. तो चलिए विदाउट डिले हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। Clothes are one of our basic needs. जो कपड़े होते हैं वो हमारी बिल्कुल भाई जो बेसिक नीड्स हैं, वन ऑफ मतलब उनमें से एक है, ठीक है। जो भी हमारी बेसिक नीड्स हैं उसमें से एक कपड़ा भी है, कपड़े जो हम पहनते हैं, right. We wear clothes mainly to protect our bodies. तो हम कपड़े क्यों पहनते हैं भाई? जिससे हम अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट कर सकें। किससे प्रोटेक्ट करना है? फ्रॉम वेदर कंडीशंस, मौसम की जो कंडीशंस होती हैं उससे प्रोटेक्ट करने के लिए हम कपड़े पहनते हैं। सच एज हीट है, कोल्ड है, रेन है, यानी कि गर्मी से बचने के लिए कपड़े पहने जाते हैं, सर्दी से बचने के लिए पहने जाते हैं, बारिश से रेनकोट वगैरह पहनते हो ना, गम बूट्स हैं, रेनकोट हैं, तो ये हम बारिश से बचने के लिए पहनते हैं। We wear different kinds of clothes. हम जो हैं अलग अलग टाइप के कपड़े पहनते हैं अकॉर्डिंग टू दी क्लाइमेट. हम किसके हिसाब से कपड़े पहनते हैं? क्लाइमेट। क्लाइमेट का मतलब क्या हुआ? जैसे पहाड़ पे जो लोग हैं उनका क्लाइमेट कैसा रहता है? ठंडा रहता है। तो उनके कपड़े पहनना जो होता है, उनके जो कपड़े होते हैं वो हमारे इधर जो नॉर्थ इंडिया में हम लोग कपड़े पहन रहे हैं, लाइक जो प्लेन्स में रह रहे हैं उनसे बहुत ही अलग होते हैं, ठीक है। जो राजस्थान के लोग हैं उनका का पहनावा अलग है क्योंकि वहाँ बहुत गर्मी होती है। तो कपड़े जो होते हैं वो जो क्लाइमेट है उसके हिसाब से भी पहने जाते हैं, लाइक ऑक्यूपेशन के हिसाब से। डॉक्टर की ड्रेस देखो बहुत अलग होती है, एक वकील की ड्रेस बिल्कुल अलग होती है। बच्चे आप स्कूल के हो, आप देखना काफ़ी सारे टीचर्स की भी किसी किसी स्कूल में जो है वो टीचर्स के भी उनके ऑक्यूपेशन के हिसाब से ड्रेस कोड होते हैं। कल्चर के हिसाब से कपड़े पहने जाते हैं। कल्चर के हिसाब से कैसे कि देखो गुजरात में अलग कल्चर है, ठीक है, तो वहाँ का पहनावा अलग टाइप का होगा, और पहाड़ों पर लोग जो रह रहे हैं उनका कल्चर बिल्कुल अलग टाइप का है, तो वहाँ पे उनका जो क्लाइमेट कंडीशन है प्लस उनका जो कल्चर है उसके अकॉर्डिंग उनके कपड़े रहते हैं। ट्रेडिशंस के हिसाब से कैसे कैसे हमारे पीछे से ट्रेडिशंस चले हैं। जैसे देखो साड़ी हमारा एक ट्रेडिशनल कपड़ा है, राइट। अब धीरे धीरे क्या हो रहा है कि भाई साड़ी की जगह लोगों ने सूट पहनने भी स्टार्ट कर दिए हैं, जीन्स भी स्टार्ट कर दिए हैं। तो बहुत सारी जगह हम क्या है कपड़े जो है अपने ट्रेडिशंस के हिसाब से पहनते हैं। और देखो अलग अलग देशों में भी अलग अलग प्रकार का ट्रेडिशन है कपड़े पहनने का, तो उसके हिसाब से भी कपड़े पहने जाते हैं। And daily you know daily needs के हिसाब से भी कपड़े पहने जाते हैं कि भाई आपकी क्या सी ज़रूरत है। कपड़े डेली नीड के हिसाब से मतलब क्या हुआ, जैसे हम घर में हैं, हम तो बहुत ही ईजी वे में रह रहे हैं, तो पजामा टी शर्ट भी डाल लिया, ओके है। लाइक मेरी ज़रूरत क्या है कि कपड़े कैसे होने चाहिए भाई, कंफर्टेबल। रात को सोने के लिए लाइक आपने मैक्सी डाल लिया या पजामा टी शर्ट डाल लिया, कुछ भी जो भी जिसमें भी आप कंफर्ट फील करते हैं, तो जैसी आपकी ज़रूरत होगी उसके हिसाब से आप कपड़े पहन लेते हैं। The clothes that we wear daily, कपड़े जो हम रोज़ पहनते हैं। द टॉवल्स, इवन इनके अलावा भी जो पहनते कपड़े हैं उनके अलावा भी the towels, the curtain etcetera are made from different types of fibres. तो जो कपड़े होते हैं हमारे, जो हम पहनते हैं, प्लस हम जो अपने घर में तौलिए यूज़ करते हैं, कर्टेन्स मतलब हम जो अपने घर में पर्दे यूज़ करते हैं, ये होते हैं अलग अलग प्रकार के फैब्रिक से बने। आप छू के देखिएगा, इनका जो कपड़ा होता है वो बहुत ही डिफरेंट होता है। तौलिए का कपड़ा और पर्दे के कपड़े में बहुत फ़र्क होता है। आपकी साड़ी का कपड़ा आपकी चादर के कपड़े से बहुत अलग होता है। क्यों? क्योंकि इनका फैब्रिक बहुत अलग होता है। Fabric is commonly called cloth. हम फैब्रिक को हम जनरली क्लोथ वर्ड से जानते हैं, ठीक है, कि भाई हम बोलते हैं ना ये वाला फैब्रिक है, यानी कि हम बोलते हैं ये वाला क्लोथ है, ठीक है। तो फैब्रिक को जनरली क्लोथ वर्ड से भी जानते हैं। अब आइए फाइबर्स एंड their types, ठीक है। फाइबर्स जो होते हैं बिल्कुल थिन थिन पतले पतले धागे होते हैं, उनके टाइप्स क्या होते हैं। So fabrics are made from certain type of fibres. यहाँ पर बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, फैब्रिक को ही फाइबर समझने लगते हैं, गलत। फैब्रिक फाइबर नहीं होता, फाइबर्स से, फाइबर्स क्या होते हैं, बहुत ही पतले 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 धागे जैसे होते हैं, ठीक है, जिनको कहना चाहिए गूंथ के धागा बनेगा और उस धागे से जो है वो फैब्रिक बनता है, ठीक है। उस धागे से फैब्रिक मतलब कपड़ा एक तरीके से तैयार होगा। तो फैब्रिक जो होगा are made from certain type of fibres. Fabric जो बनता है वो फाइबर्स से बनता है, समझ लो बात को। फैब्रिक जो बनता है वो अलग अलग टाइप के फाइबर्स से बनता है, राइट। अब फाइबर्स क्या है, इसकी डेफिनेशन आप बिल्कुल यहीं से लिखेंगे कि fibres are long, strong and flexible thread like materials. तो फाइबर्स जो होते हैं वो लंबे लंबे और बहुत मजबूत और बिल्कुल फ्लेक्सिबल है ना, कि आप उसे आराम से मोड़ वोड़ सको, ठीक है, थ्रेड लाइक धागे की तरह के जो है वो मटेरियल होता है। There are three types of fibres. तीन तरह के फाइबर्स होते हैं, नेचुरल, सिंथेटिक और मिक्स्ड फाइबर्स। आप फाइबर्स को आप बिल्कुल फ्लो चार्ट बना के आएंगे तो आपको मार्क्स बहुत अच्छे मिलने वाले हैं, ठीक है। तो डेफिनेशन आप ज़रूर लिखिए, लेकिन पहले आप फ्लो चार्ट बनाइए। तो फाइबर्स, ठीक है, तीन टाइप कौन से हो गए, नेचुरल फाइबर्स, फिर होते हैं सिंथेटिक फाइबर्स और फिक्स्ड होते हैं मिक्स्ड फाइबर्स, जिसमें नेचुरल और सिंथेटिक दोनों मिक्स किया जाता है। नेचुरल फाइबर्स को फिर आप सब डिवाइडेड कर रहे हैं कि नेचुरली भी हम दो जगह से लेते हैं। एक तो नेचुरली हम प्लांट फाइबर, ठीक है, जो प्लांट से मिलेगा, जैसे कि कॉटन और जूट, ये हमें नेचुरली हम इसे उगाते हैं, ठीक है, इसीलिए हम इसे प्लांट फाइबर कहते हैं। एनिमल फाइबर्स यानी कि जो हमें जानवरों से मिलता है, जो जानवरों से मिल रहा है सीधी सी बात है वो भी बिल्कुल नेचुरल फाइबर है, ठीक है। जैसे कि हमें वूल मिलता है, ऊन, ठीक है, शीप वगैरह के ऊपर से करते हैं ना, निकालते हैं, और सिल्क, ठीक है, जो सिल्क वॉर्म से मिलता है। तो ये आप इसी तरीके से दो दो एग्जाम्पल के साथ इसे फ्लो चार्ट में बना के आएंगे। सिंथेटिक फाइबर्स की अगर बात करें तो जो केमिकल्स वगैरह से फैक्ट्रीज में बनता है, इसके एग्जाम्पल होते हैं नायलॉन और पॉलिस्टर। और भी एग्जाम्पल्स हैं, हम आगे बढ़ेंगे, बट दो एग्जाम्पल तो मिनिमम आप ऐसे लिख कर आएंगे। Then बात करते हैं मिक्स्ड फाइबर्स की, जिसके अंदर की मिक्स रहता है क्या, नेचुरल और सिंथेटिक फाइबर का, जैसे कि टेरी सिल्क और टेरी वूल। आप देख रहे हो इसमें सिल्क और वूल दोनों आ रहा है, ठीक है।
अब आते हैं एक एक करके समझते हैं नेचुरल फाइबर्स। डेफिनेशन लिखने के लिए आएगी हम क्या लिखेंगे? The fibres that are obtained from plants and animals are called natural fibres. वो फाइबर जो हमें मिलता है प्लांट से और एनिमल से, हम उसे कहते हैं नेचुरल फाइबर्स। कुछ एग्जाम्पल लिख कर आएंगे आप, जैसे कॉटन, जूट, कॉयर, हैम्प और फ्लेक्स। ठीक है, अब आप ऐसे भी बना सकते थे कि नेचुरल फाइबर इस तरह से लिखें और इस तरह के पांच एरो आप बनाएं और पांचों एरो में एक एक नाम लिख दें। ठीक है ना, एक जगह कॉटन, एक जगह जूट, एक जगह सिल्क, इस तरह से। It looks so good, teacher भी बहुत इंप्रेस हो जाती है इस तरह की चीज़ें करने से। Wool and silk fibres are obtained from animals, ठीक है, and wool is obtained from fleece of sheep और गोट। पूरे को भी फ्लो चार्ट में बना सकते हो। ठीक है, जैसे नेचुरल फाइबर डालना, फिर दोनों तरफ क्या किया आपने, यहाँ नेचुरल फाइबर लिखा है, animal fibre, plant fibre. Plant fibre को भी सब डिवाइड कर सकते हैं हम, प्लांट फाइबर में भी आप अलग अलग देख सकते हो। ठीक है, उसके बाद चलो आ जाओ, वूल को भी सब डिवाइड कर सकते हैं हम, राइट। वूल किस किस से मिलती है, जैसे कि फ्लीस ऑफ शीप से मिलती है और गोट से मिलती है। It is also obtained from the hair of rabbit. Rabbit जो हमारा होता है, खरगोश जो होता है, उसके बालों से भी हमें वूल मिलती है। याक जो पहाड़ों वगैरह पे बहुत ही मतलब एकदम पोलर रीजन्स में पाए जाते हैं, उनसे भी मिलती है, उनके जो हेयर होते हैं उससे भी मिलती है। प्लस कैमल से भी जो है उसकी बॉडी पे भी जो रहता है उससे भी हमें जो है ऊन जो है प्राप्त हो जाती है। ठीक है, हम ऑब्टेन करते हैं। Silk fibres is silk fibre is drawn from the cocoon of the silk worm. Cocoon क्या होता है, देखो जो सिल्क वॉर्म होता है वो अपने मुंह से तरल निकालेगा, उस वो अपनी बॉडी पर से लपेटता जाएगा, वो बन गया कोकून। बाद में एक पूरा प्रोसेस होता है, उस क्या होता है उससे हमें क्या मिलता है, सिल्क वॉर्म मिलता है, राइट। अब सिल्क वॉर्म तो हमें इतना याद रखना है कि किससे मिलता है, सिल्क किससे मिलता है, सिल्क वॉर्म से मिलता है। सिल्क फाइबर is drawn, लाया कहाँ से जाता है, from cocoon of the silk worm. जो सिल्क वॉर्म अपना कुकून बनाता है उससे हमें मिलता है। The fabric made from natural fibre, उसको हम बोलते हैं नेचुरल फैब्रिक। ठीक है, अगर नेचुरल फैब्रिक के लिए लिखने के लिए आएगा तो छोटा सा सिंपल सा आप लिख देना, the fabric made from natural fibres. वो फैब्रिक जो बनता है नेचुरल फाइबर्स से, उसको हम बोलते हैं नेचुरल फैब्रिक। ठीक है, आगे देखते हैं एडवांटेजेस क्या हैं नेचुरल फैब्रिक्स के, फ़ायदे क्या होते हैं भाई। These fabrics absorb more water and sweat. तो इस तरह के जो फैब्रिक होते हैं, जो नेचुरल वाले होते हैं, वो हमारा पसीना और पानी दोनों को ही अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेते हैं, यानी कि अच्छे से सोख लेते हैं। They allow air to pass through them, ये अलाउ करते हैं हवा को पास होने में, यानी कि जब आप जैसे कॉटन वगैरह पहनते हो, गर्मियों में क्यों पहनते हो, गर्मियों में हम इसीलिए तो पहनते हैं क्योंकि इससे क्या होता है, हवा पास होती रहती है, उसके छोटे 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 जो उसके बीच में स्पेसेस होते हैं उससे हवा अच्छे से पास होती है और आपकी बॉडी को हवा मिलती रहती है, आपको गर्मी नहीं लगती। प्लस साथ में क्या होता है, आपका पसीना जो आपको गर्मी में आ रहा होता है उसको भी ये सोख लेता है, ठीक है, एब्जॉर्ब कर लेता है। They also air to pass, यही बात मैंने अभी करी थी, ठीक है। तो एब्जॉर्ब करता है मोर वाटर एंड स्वेट को, दूसरा पॉइंट हो गया कि एयर को पास करने देता है। They are biodegradable, यानी कि ये प्रकृति में अपने आप ही अपने आप जो है वो घुल मिल भी जाते हैं, राइट। बायोडिग्रेडेबल कौन से होते हैं? जो मिट्टी में बाद में घुल मिल जाते हैं, यानी कि इन्वायरमेंटल प्रॉस्पेक्ट से देखें तो ये बहुत सेफ होते हैं, ठीक है ना, इन्वायरमेंट को भी बिल्कुल हार्म नहीं पहुंचाते। Do not affect the environment, कोई भी चीज़ जो बायोडिग्रेडेबल है वो हमारे इन्वायरमेंट को कभी नुकसान नहीं पहुंचाती है। अब बात करते हैं कुछ कुछ नुकसान भी होते हैं, राइट। अब डिसएडवांटेजेस ऑफ नेचुरल फैब्रिक क्या क्या हैं? They do not retain their creases for long. Yes, थोड़ा सा ही दिक्कत आती है कि जब आप जो हैं इनको धोते हो, प्रेस की बहुत ज़रूरत होती है। आपने प्रेस करी भी तो थोड़े टाइम बाद जब आप इसे पहन लेते हो तो काफ़ी सिकुड़ जाते हैं, है ना। इनको थोड़ा मेंटेन करना जो होता है वो थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो क्या करते हैं, अपनी रिटेन नहीं, रिटेन नहीं कर पाते अपनी क्रीज़ को, ठीक है, अपने प्रेस को अच्छे से नहीं रहने देते और बहुत जल्दी गुदड़ू मुदड़ू ये बन जाते हैं। They make shrink और ऑन ऑर्डिनरी वॉशिंग। अच्छा, एक और चीज़ कि इनको धोने का मतलब हमने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है कि भाई प्रॉपर बहुत अच्छे, जैसे कि आपके अलग से नहीं आते डिटर्जेंट वगैरह जो बिल्कुल बहुत ही डेलिकेट कपड़ों को धोने के लिए आते हैं, ठीक है, उनसे इन्हें धोना चाहिए। क्योंकि अगर आपने ऑर्डिनरी ऐसे ही वॉशिंग कर दी तो बहुत बार ऐसा होता है कि जो नेचुरल है, हर बार नहीं होता बट बहुत बार ऐसा होता है कि नेचुरल जो फैब्रिक है वो क्या हो जाता है, सिकुड़ जाता है, श्रिंक हो जाता है। They can easily be attacked by moths and moulds. क्यों? क्योंकि नेचुरल हैं तो कोई केमिकल तो है नहीं, केमिकल होता तो ये लोग अटैक नहीं कर पाते। इन्हें भी केमिकल खाना अच्छा नहीं लगता क्योंकि या इनके लिए भी हार्मफुल होता है। तो क्या होता है नेचुरल वाले में क्या होता है, मॉथ्स और माउल्ड्स जो कीड़े होते हैं वो भी लग जाते हैं नेचुरल फैब्रिक में जल्दी ही। They do not dry rapidly, थोड़ा सा पानी को ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेते हैं क्योंकि ये जब ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं तो सूखने में इनको टाइम लगता है, ठीक है। Natural silk is very expensive and not quite affordable. Important point, क्योंकि सिल्क जो है नेचुरली ऑब्टेन किया जाता है, लंबा प्रोसेस है, बहुत मेहनत लगती है, इसी वजह से ये जो है थोड़ा सा एक्सपेंसिव रहता है, यानी कि थोड़ा सा महंगा हो जाता है ये और अफोर्डेबल नहीं रहता। भाई कोई भी चीज़ जो महंगी है वो अफोर्डेबल तो नहीं होती। फिर अब आइए आगे, ह्यूमन मेड और सिंथेटिक फाइबर्स, यानी कि जो इंसान बनाता है केमिकल्स वगैरह से फैक्ट्रीज में, वही तो होते हैं human made. Human made means what? इंसानों के द्वारा बनाया गया सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं। इंसानों के द्वारा बनाए गए फाइबर्स को हम बोलते हैं सिंथेटिक फाइबर, यानी कि human made fibre is equal to synthetic fibre, ठीक है। The fibres that are made by humans, fibre जो कि इंसानों के द्वारा बनाए जाते हैं फ्रॉम डिफरेंट केमिकल्स, अलग अलग प्रकार के केमिकल्स को यूज़ करके इन द इंडस्ट्रीज़, कहाँ बनाए जाते हैं इंडस्ट्रीज़ में, are called human made synthetic fibres, उनको हम बोलते हैं human made synthetic fibres. Some of the common Synthetic fibres are common synthetic fibres के एग्जाम्पल अक्सर लिखने के लिए आते हैं, याद कीजिए नायलॉन, टेरिलीन, ठीक है, पॉलिस्टर, एक्रेलिक, ये चारों नाम आपको अच्छे से याद होने चाहिए। Nylon, terylene, polyester, acrylic. The synthetic fibres are mostly obtained from petroleum. Synthetic fibre कहाँ से मोस्टली प्राप्त किए जाते हैं? आंसर इज पेट्रोलियम से, ठीक है। The fabric made up of synthetic fibres. अब क्योंकि देखो पतले पतले स्ट्रेंस लाइक धागों से तो बनते ही हैं, ये फाइबर्स होते हैं पतले पतले धागे, इससे मिलाकर हमारा फैब्रिक यानी कि कपड़ा बनता है। तो जो सिंथेटिक फाइबर्स से बना वो क्या होता है भाई? सिंथेटिक फैब्रिक होता है। एडवांटेजेस ऑफ सिंथेटिक फैब्रिक्स, इनके फ़ायदे क्या होते हैं? तो synthetic clothes are more durable and easy to maintain. Durable कैसे होते हैं? ज़्यादा दिनों तक चलते हैं, ठीक है, आसानी से फटते नहीं हैं और ईजी टू मेंटेन होते हैं, ठीक है, ईजी टू मेंटेन है, इन्हें मेंटेन करना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता, इनकी प्रेस वेस भी जल्दी ख़राब नहीं होती। They do not absorb much water, ये बहुत ज़्यादा पानी को नहीं एब्जॉर्ब करते, इसी वजह से क्या होता है, ड्राई अप फास्ट, जल्दी से धो के आप जल्दी से सुखा लो और सुखा के वापस से हम पहन सकते हैं। रिंकल फ्री होते हैं, एज I told you कि इनकी क्रीज जल्दी से ख़राब नहीं होती, इनमें ज़्यादा सिकुड़न नहीं आती, इनमें ज़्यादा रिंकल नहीं आते, तो आप इजीली कहीं भी पहन के जा सकते हो। Synthetic clothes are not attacked by moths and moulds, कीड़े नहीं लगते इनमें, ठीक है, इनमें कीड़े नहीं लगते। पर जहाँ फ़ायदे हैं वहाँ कुछ नुकसान भी होते हैं। Disadvantages of synthetic fibres, synthetic fibre के नुकसान क्या क्या होते हैं? They do not allow the air to pass through them. जैसे कि कॉटन वगैरह जो, जो हमारे नेचुरल फाइबर्स से, जो नेचुरल फैब्रिक होता है वो आराम से हवा को पास होने देता है, इससे आपको गर्मी नहीं लगती। लेकिन यही एक सिंथेटिक फाइबर का नुकसान है कि एयर को ज़्यादा पास नहीं होने देते, ठीक है। तो hence are not good for summer. इसीलिए अब समर में तो हमें ऐसे ही कपड़े चाहिए जिसमें कि हवा आर पार जा सके, हमारे बॉडी को लग सके। लेकिन सिंथेटिक फाइबर्स जो होते हैं, जो फैब्रिक बनता है, ठीक है, उसमें ऐसा नहीं हो पाता है। They do not absorb sweat. अब देखो गर्मियों में पहनने के लिए तो सिंथेटिक जो है फिर बेकार ही हो गए, ना तो हवा जाने दे रही है ना ही पसीना सोखते हैं। किचन में जाने के लिए भी सिंथेटिक फाइबर्स बहुत ख़राब होते हैं because they easily catch fire, क्योंकि इनमें आग जो है बहुत ही तेज़ी से लग सकती है, बहुत जल्दी लग सकती है। They are non biodegradable. Non biodegradable का मतलब होता है कि ये प्रकृति में आराम से घुलते मिलते नहीं हैं, यानी कि जब देखो कोई चीज़ जैसे प्लास्टिक है वो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, ख़राब नहीं, सड़ेगी नहीं एक टाइम पर जाके और मिट्टी में घुलेगी मिलेगी नहीं। सेम है सिंथेटिक फाइबर्स भी हैं, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है, प्लास्टिक की तरह हार्मफुल तो नहीं होते उतना, बट फिर भी ये नॉन बायोडिग्रेडेबल की होती हैं।
The chemical used in these manufacturing, जो केमिकल इन्हें बनाने में लगता है, find the way in water bodies, तो वो क्या हो जाता है, वो वाटर बॉडीज़ में भी चला जाता है। देखो एंड ऑफ द डे हमारा जो हम जो भी पहन रहे हैं, कर रहे हैं, जो भी लास्ट में वो वेस्ट हो रहा है, कचरे में जा रहा है, कचरे में जा रहा है, कचरा वाटर बॉडीज़ में जाके मिल जा रहा है और फिर क्या हो रहा है, वो उसे पॉल्यूट कर रहा है। So they are harmful for the environment. इसी वजह से ये इन्वायरमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक है। अब बात करते हैं मिक्स्ड फाइबर्स की। The fibres made by, uh, blending natural fibres with synthetic fibres. तो ऐसे फाइबर्स जो कि नेचुरल फाइबर्स और you know synthetic fibres को मिलाकर हम ऑब्टेन करते हैं, सुपीरियर एंड यूजफुल फाइबर्स होते हैं, उनको हम बोलते हैं you know mixed fibres. तो इस तरह के फाइबर्स जो हैं इनकी दो क्वालिटी हो गई कि काफ़ी सुपीरियर होते हैं, इनकी क्वालिटी अच्छी होती है और काफ़ी यूज़फुल होते हैं क्योंकि दोनों के गुण इसमें आ जाते हैं। अब जैसे कि टेरिकॉट कैसे बनता है, टेरेलिन प्लस कॉटन को मिलाकर बनता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट। टेरेसिल्क कैसे बनता है, टेरेलिन और सिल्क को मिलाकर बनता है। टेरेवूल कैसे बनता है, टेरेलिन और वूल को मिलाकर बनता है। ये कुछ मिक्स्ड फाइबर्स के एग्जाम्पल हैं, इन्हें अच्छे से याद कीजिएगा, अपने फ्लो चार्ट में भी इन्हें यूज़ कीजिएगा। अब आते हैं हम आगे cotton. Cotton is a soft fibre. Cotton जो है बहुत ही सॉफ्ट होता है छूने में, and grows around the seed. और जो बीज होता है कॉटन का, उस जो है उसके आर पार आप देखोगे उस वो पूरा गोल गोल एक बॉल सी आ जाती है। मैं बताती हूँ आपको, ऐसे ऐसे कुछ बॉल सी होती है और बीच में जो है सीड होता है। ये सब कॉटन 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 होता है, राइट। तो ग्रोज अराउंड द सीड, इस तरह से ग्रो कर जाता है सीड के around. The cotton plants are usually grown at places having black soil. Again very important point कि ना कॉटन प्लांट को उगाने के लिए कौन सी सॉइल की ज़रूरत है। एग्जाम में अगर चैप्टर आ रहा है तो ये क्वेश्चन वन मार्क में आया ही होना चाहिए, ठीक है, आना ही है कहना चाहिए बल्कि। और कैसा क्लाइमेट चाहिए इसको, वार्म क्लाइमेट। या तो क्लाइमेट पूछेंगे या तो आपसे सॉइल पूछेंगे। ब्लैक सॉइल में कॉटन होता है और क्लाइमेट उसको वार्म चाहिए होता है। बेसिकली मोटा मोटा बोलूँ तो ब्लैक सॉइल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वार्म क्लाइमेट भी पूछा जा सकता है। इन अवर कंट्री अगर हम बात करते हैं तो कॉटन इज़ कल्टिवेटेड इन, हमारे देश में कॉटन कहाँ कहाँ उगता है, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, पंजाब में, राजस्थान में, गुजरात में, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटका में। इन जगहों पर जो है वो कॉटन उगता है। इन पॉइंट्स को याद कीजिएगा, अच्छे से यूज़ कीजिएगा, ठीक है। Cotton plants need a temperature of about 25 degree. Cotton को उगने के लिए टेम्परेचर कितना चाहिए, 25 डिग्री। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कुछ अपने की पॉइंट्स बना लो इनके, 4-5 पॉइंट में अपना कहीं लिख लो इनको। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सॉइल कैसी चाहिए, टेम्परेचर कितना चाहिए, क्लाइमेट कैसा होना चाहिए, बस सॉर्टेड है। फिर उसको 4-5 पॉइंट्स को याद कर लो, हो गया आपका काम, ठीक है। रेनफॉल कितनी चाहिए इसको, sixty degree, sorry sixty centimetre चाहिए, 200 सेंटीमीटर तक, 60 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर तक का इनको रेनफॉल चाहिए अपनी ग्रोथ के लिए। फिर से ध्यान दो, सॉइल कौन सी चाहिए, ब्लैक सॉइल चाहिए। टेम्परेचर कैसा चाहिए, वार्म क्लाइमेट चाहिए, टेम्परेचर नहीं क्लाइमेट कैसा चाहिए, वार्म क्लाइमेट चाहिए, राइट। अब टेम्परेचर कितना होना चाहिए, 25 डिग्री सेल्सियस। और जो बारिश है वो कितनी होनी चाहिए? साठ सेंटीमीटर से सौ सेंटीमीटर तक। एरिया कौन कौन से होने चाहिए जहाँ होंगे? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु एंड कर्नाटका। एक ट्रिक बताती हूँ इन्हें लर्न करने की। आप इन सारे स्टेट्स के कोई कोई भी पहला पहला जो लेटर है उसे लेकर अपने अकॉर्डिंग अपनी सुविधा से कोई भी एक स्पेलिंग बना लो, बस लर्न that spelling. जैसे कि M M P P R G A T K. अब इन सबको मिलाइए, कोई अच्छा सा एक वर्ड बना लीजिए और अपने हिसाब से रख लेना, आगे पीछे से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, एंड then आपको ईजी हो जाएगा इन सबको याद रखना। तो cotton plant is usually sorry is bushy. Cotton plant कैसा होता है? ये काफ़ी बुशी होता है, ठीक है, and about one to two metre इसकी लेंथ होती है। अगेन एक पॉइंट हमारा बन गया कि कॉटन प्लांट जो होता है वो बुशी होता है और उसकी लेंथ जो होती है वन से लेकर टू मीटर तक की होती है। Cultivation of cotton, right, cotton को पूरा कल्टीवेट कैसे किया जाता है? अगर हम बात करें इंडिया की, the growing period for cotton is from March. Spring season जो होता है, मार्च का हमारा स्प्रिंग सीजन होता है, है ना, बहुत ज़बरदस्त बढ़िया वाला मौसम होता है, टू नवंबर, जहाँ हमारी विंटर बिल्कुल स्टार्ट ही हुई होती है, ठीक है। तो मार्च से नवंबर यानी स्प्रिंग टू विंटर आपको पूरा लिखना होगा। मार्च ब्रैकेट में डाल के स्प्रिंग लिखिएगा, नवंबर ब्रैकेट में डाल के विंटर लिखिएगा, ठीक है। ये हमारा जो टाइम है, ये स्टार्टिंग और एंड आपको बता दिया गया। Cotton seeds are planted in the early spring and well prepared field में। कॉटन सीड्स को कहाँ प्लांट किया जाता है और कब प्लांट किया जाता है? वेल प्रिपेयर्ड फील्ड का मतलब होता है अच्छे से मिट्टी, उसके अंदर अच्छे से न्यूट्रिएंट्स डालिए, उसको अच्छे से खुदाई वुदाई होनी चाहिए पहले अच्छी सी, ठीक है। इस तरह की वेल प्रिपेयर्ड जो फील्ड होती है, मैदान जो होता है, या कह सकते हैं हम गाँव का जो खेत होता है, वो इस तरीके का होना चाहिए। और दूसरा सीज़न कौन सा है? स्प्रिंग, मार्च के मौसम में हम इसको उगाना शुरू करते हैं। कॉटन सीड्स ग्रो स्टेडली, ये जो है बड़ी तेज़ी से उगते हैं, इनको बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता। The fruits of the cotton plants are cotton balls. जो कॉटन बॉल होती है जिसको सीड हटा के बाकी हम कॉटन जो है उसको यूज़ करते हैं इंडस्ट्रीज़ में, ठीक है। तो वो क्या कहलाते हैं? कॉटन बॉल्स, राइट। वो कॉटन बॉल्स होती हैं। कॉटन क्यों बॉल्स क्यों बोलते हैं? बिकॉज वाइट वाइट बॉल की तरह ही उगते हैं, बीच में एक सीड होता है बस इनके, वो निकालना होता है, right. The cotton balls grow slowly, ठीक है। Balls grow slowly and small seeds and cotton fibres जो हैं वो डेवलप होते हैं। देखो जब आपने प्लांट किया तो स्टेडली ग्रो कॉटन जो होती है, प्लांट जो है जल्दी से बड़ा हुआ, लेकिन बॉल्स जो हैं कॉटन बॉल्स वो जो ग्रो होती हैं वो स्लोली होती हैं and small seeds and cotton fibres जो होते हैं वो उसमें डेवलप होने शुरू हो जाते हैं। A fully mature cotton ball is of the same size as that of a lemon. अगर हम बात करें कि उगने के बाद कॉटन की बॉल का साइज़ लगभग किसकी तरह होता है, तो लेमन के जितना बड़ा होता है, नींबू के जितना बड़ा होता है। It is brown in colour, right. इसका कलर कैसा होता है? ब्राउन होता है। आफ्टर मैच्योरेशन यानी कि जब ये बड़ा हो जाता है, पूरा मैच्योर हो जाता है, तैयार हो जाता है, the cotton ball burst open, एकदम फट जाता है and the seed covered with cotton fabrics can be seen. और हम उस सीड को देख सकते हैं जब ये पूरा मैच्योर हो जाता है, जिसके आसपास ये उगरा है, लाइक जिससे वो कवर्ड है, ठीक है, तो सीड भी देखा जा सकता है। फिर देखिए आपको कॉटन प्लांट की फ़ोटो भी यहाँ दिखा रखी है। चलिए आगे चलते हैं। Hand picking of cotton balls. अब देखो कॉटन बॉल्स का हैंड पिकिंग यानी कि हाथ से तोड़ तोड़ के कॉटन बॉल्स को इकट्ठा करते होंगे। अब कॉटन पिकिंग बाय मशीन, और दूसरा प्रोसेस भी होता है, हैंड पिकिंग भी एक प्रोसेस हो गया इसका, और दूसरा प्रोसेस क्या हो गया भाई, मशीन से, ठीक है, कॉटन पिकिंग मशीन से भी होती है। अब आइए नेक्स्ट पॉइंट पे, the heat of the sun dries these fibres turning them fluffy. जो सन की हीट होती है, जो धूप होती है बहुत तेज़, सूरज की जो हीट आती है वो इन फाइबर्स को कैसा कर देती है, ड्राई कर देती है, ठीक है। The heat of the sun dries these fibres, in fibres को ड्राई कर देती है, टर्निंग दैम फ्लफी, और इनको फ्लफी बना देती है, as white as a snow, इनको फ्लफी बना देती है, प्लस और कैसा बना देती है, वाइट कलर का बना देती है। अभी हमने क्या पढ़ा था, ब्राउन होते हैं, लेकिन फिर क्या हो जाता है, ये वाइट हो जाते हैं, फ्लफी हो जाते हैं, and as white as a snow ये ग्रो हो जाते हैं। ड्यूरिंग this time अगर हम बात करें, the cotton field look like a field covered with snow. इस समय पर जब ये पूरा है ना इस तरह से जब तैयार होते हैं तो कॉटन फील्ड कैसी लगती है, जैसे सारे में कोई बर्फ़ बिखरी हुई हो, बर्फ़ गिरी हुई हो, राइट, क्योंकि ये बिल्कुल वाइट होते हैं। Now it is the time of harvesting. जब ये पूरे वाइट हो जाते हैं तब टाइम आता है इन्हें हार्वेस्टिंग की कटाई का। Cotton crops is mostly hand picked, ठीक है, मोस्टली तो हम हैंड पिकिंग के प्रोसेस से इसको लिख करते हैं। In big fields machine are also used for picking cotton. तो दोनों तरीके आप लिख सकते हो एग्जाम पे, लेकिन दोनों ही लिखना फिर, अगर ऐसा मत करना कि सिर्फ मशीन लिखो, हैंड पिकिंग और मशीन दोनों से ही इसको हम जो है वो इसको हार्वेस्ट किया जाता है, ठीक है। अब आते हैं यूजेस ऑफ कॉटन। अब आगे देखते हैं हम कि भाई कॉटन का जो है यूज़, प्रयोग क्या से होता है, कहाँ कहाँ इसका प्रयोग होता है। Cotton fabrics are used for manufacturing cotton, नहीं सॉरी क्लोथ्स एंड लिनन, ठीक है, कपड़े बनाने के काम आता है ये वाला फैब्रिक, ठीक है, कॉटन के जो कपड़े होते हैं उसे, प्लस लिनन, बहुत प्यारा बहुत हल्का सा कपड़ा होता है ये भी, ठीक है, उसको बनाने के लिए काफ़ी काम आता है। जनरली मेड फ्रॉम कॉटन, ठीक है, फॉर एग्जांपल जैसे सॉक्स होते हैं और हमारे हो गए टी शर्ट्स होती हैं, हमारे बेडशीट्स होती हैं, ठीक है, ये जनरली जो बनी होती हैं ये कॉटन से बनी होती हैं। कॉटन क्लोथ्स आर कंफर्टेबल, पहनने में बहुत आरामदायक होते हैं कॉटन के कपड़े in hot and humid conditions में। क्यों? क्योंकि हवा को पास होने देते हैं इसलिए बढ़िया रहते हैं ये। और ह्यूमिड कंडीशंस में क्यों? क्योंकि चिपचिपा बॉडी में स्वेट जो होता है उसको ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो इसीलिए हॉट और ह्यूमिड कंडीशंस के लिए बेस्ट माने जाते हैं। Because they are soft to touch, छूने में बहुत सॉफ्ट होते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं स्वेट यानी पसीने को, and let the air in, और हवा को अंदर जाने देते हैं। A cloth that lets the air in is said to breathe, मतलब हम क्या करेंगे, हमें सांस लेने दे रहे हैं। The sweat absorbed by cotton, जो पसीना कॉटन के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, You know वो एवापोरेट हो जाता है more quickly due to the air it breathes, क्योंकि ये हवा को मतलब वही हो गया एक तरीके से हवा से सांस लेते हैं, तो इससे हो क्या रहा है एक्चुअली बेसिकली तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पर्सोनिफिकेशन बोल रहे हैं कि कपड़ा जो है वो सांस ले रहा है, बट इसका मतलब यही है कि इनमें हवा लगती है और ये जल्दी सूख जाते हैं, right. It results in cooling down the body. इससे क्या होता है, जब पसीना सूख जाता है, हवा लगती है, तो बॉडी हल्की सी गीली है पसीने से, उस पर हवा लग रही है, तो बॉडी हमारी ठंडी हो जाती है, उससे हमें अच्छा लगता है, आनंद मिलता है, right. Cotton is blended with other fibres. Cotton को हम ब्लेंड करते हैं, मिलाते हैं दूसरे फाइबर्स के साथ टू मेक मिक्स्ड फाइबर्स। और इससे क्या होता है, अभी हमने पढ़ा था कि भाई अलग जो है एक नया ही हमारा कपड़ा बन के आता है, नए फाइबर्स निकल के आते हैं। That is एक एग्जाम्पल दिया आपको टेरिकॉट का। अब gun cotton is an explosive, it is also made from cotton. Gun cotton एक एक्सप्लोसिव है, ठीक है। और ये क्या है, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये यहाँ पर हर जगह नहीं होता ये वाला पॉइंट। गन कॉटन जो है वो एक एक्सप्लोसिव है एंड ये ऑल्सो मेड फ्रॉम कॉटन, ये कॉटन से बनता है। Cotton is use to absorb blood. देखो जो रुई वगैरह होती है, आपने देखा होगा ना, डॉक्टर से उससे खून वून पोंछते हैं, क्यों? क्योंकि ब्लड को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। एंड पस, पस जो पीला सा आपके ज़ख्म में से कई बार एक लिक्विड निकलता है, ठीक है, उसको पस बोलते हैं। वाउंड दिखा रखा है ना आपको, ज़ख्म जो होता है उसमें से जो पस निकलती है उसको भी अच्छे से सोख लेता है। And in other medical procedures में भी हम इनको यूज़ करते हैं, ठीक है। आगे अगर हम बात करते हैं, आपको do you know दिया, इसे कभी मत छोड़ना एग्जाम में, क्योंकि इसमें से क्वेश्चंस बहुत बन के आते हैं। बेसिकली इसमें से छोटे क्वेश्चंस निकल आते हैं जो कि आपको फुल मार्क्स दिला सकते हैं। The earliest written reference to cotton is from India. अगर हम बात करें अर्लीएस्ट, सबसे बिल्कुल प्राचीन काल में, बिल्कुल शुरुआत जब हुई होगी, तब कॉटन को हम देखते हैं कि कहाँ से रेफरेंस जो मिल रहा है हमें कि भाई लोगों ने कॉटन यूज़ करना शुरू किया था। Earliest written reference to cotton is from India है। Cotton has been growing in India for more than three thousand years. लगभग तीन हज़ार सालों से कॉटन हमारे यहाँ उगाया जा रहा है। But cotton was usually by Egyptians. अगर लेकिन हम देखें कॉटन वॉज यूज्ड बाय, ठीक है, यूज़ किया गया था इजिप्टियंस के द्वारा as early as forty thousand, fourteen thousand years ago. देखो हमारे इंडिया में कब से हैं, तीन हज़ार सालों से ग्रो किया जा रहा है। लेकिन अगर हम और रिसोर्सेज पे बात करें तो इजिप्टियंस जो थे इसको, उन्होंने लगभग चौदह हज़ार साल पहले ही इसको यूज़ करना शुरू किया था। वापस पढ़ती हूँ इन लाइनों को। The earliest written reference of cotton is from India. Written reference मिले हैं इंडिया से related. Cotton has been growing in India for more than three thousand years. लगभग तीन हज़ार सालों पहले से हमारे यहाँ कॉटन उगाया जा रहा है। But cotton was used by Egyptians. Cotton जो है वो इजिप्टियंस के द्वारा यूज़ किया जा रहा है as early as fourteen thousand years ago, right. चौदह हज़ार साल से वहाँ पर यूज़ हो रहा है।
छोटे छोटे क्वेश्चन है, खुद करना नहीं आता है तो फिर क्या करेंगे, फिर हम कमेंट करेंगे, फिर मैं आपको जवाब बता दूँगी। अब आते हैं छोटी छोटी डेफिनेशंस यहाँ से बनकर आती है, जैसे कि आ जाता है what is ginning, ठीक है। So the cotton fibre fibres are separated from their seeds. ये कॉटन है, बॉल है, अब इसके अंदर क्या क्या बीज है, इस बीज को हटाने के प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, गिनिंग बोलते हैं, right. The cotton fibres are separated, cotton fibres को सेपरेट करते हैं फ्रॉम their seeds, उनके बीजों से, बाय the process, उस प्रोसेस को हम कहते हैं ginning. It was traditionally done by hands. पहले इसको हम कहाँ से करते थे भाई, हम इसे हाथ से करते थे, using the steel combs. Steel का जो कॉम मीन्स कंघा होता है ना, जैसे आप बाल काटते हो ऐसे स्टील के कंघे होते थे, उससे किया जाता था पहले, ट्रेडिशनली हम बोले तो उससे होता है ये। These days लेकिन आजकल क्या है, मशीन्स आ गई हैं, जैसे कि रोलर गिन, मशीन का नाम है roller gin, right, roller gin, ginning के लिए आ गई है रोलर गिन, ठीक है। It is used for ginning, roller gin को हम यूज़ करते हैं गिनिंग के लिए। A roller gin has a steel pins, इसके अंदर क्या होती हैं, स्टील की पिन्स होती हैं लगी हुई, फिक्स्ड ऑन टू रोलर्स, दो रोलर्स पे ये फिक्स होती हैं, which act as a comb. और ये कैसे काम करती हैं, जैसे कि कंघा काम करता है। ये देखो, ये रही रोलर गिन, देखो ये दिखा रखा है, ये देखो दो तर, दो तरफ उन्होंने बताया था, और ये दांत हैं, ये दांत है, तो ये कंघे की तरह काम करेंगे और सारा का सारा उसमें से बीज हटा देंगे। When cotton is pass to the gin, जब कॉटन को पास किया जाता है इस गिन यानी इस मशीन में से, the seeds are combed out, seed जो है वो कॉम आउट हो जाते हैं। जैसे आपके बालों में सपोज कुछ फंसे, आप कंघा से काटोगे तो कंघे में निकल के आ जाएगा ना अलग से वो, इसी तरह से समझ लो कि बीज उसमें से वो निकल जाते हैं। And they get collected in a separate vessel, और कॉटन उगाने के लिए उसके बीज इकट्ठे कर लेते होंगे। सेपरेट यानी कि दूसरे वेसल यानी कि बर्तन में, दूसरे बर्तन में ये बीज इकट्ठे कर लिए जाते हैं। When ginning is completed, जब गिनिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, the ginned cotton is pressed into bundles. Ginned cotton को हम क्या करते हैं, दबाते हैं और एक बंडल उसका बना लेते हैं। उस बंडल को हम क्या बोलते हैं, bales, B A L E S, इसकी स्पेलिंग याद कर लेना, बैलेज और समथिंग लाइक, ठीक है, which is transported in factories. जो ये बेल्स होती हैं, इसका हिंदी वर्जन अगर हम देखते हैं, हम इन्हें गांठें बोलते हैं, ठीक है। अब आते हैं आगे। अब यहाँ से देखो, ये तो हमने पढ़ लिया कि ये रोलर गिन कैसे काम करता है, कंघे की तरह काम करता है, ठीक है। अब आते हैं स्पिनिंग का प्रोसेस क्या होता है। It is the process of you know changing fibre into yarn. ये प्रोसेस होता है जिसमें फाइबर जो होता है यार्न यानी कि धागे में जो पतले पतले fibre होते हैं ना, बहुत ही पतले धागे होते हैं एक्चुअली ये, तो प्रॉपर इनसे यार्न बनाया जाता है, ठीक है। फाइबर से यार्न बनता है, इस बात को तो बिल्कुल मतलब इस तरह से ऐसे लिख लेना, फाइबर से फिर यार्न बनता है, ठीक है। फिर आगे यार्न से दिखाएंगे आपको, ठीक है, इसको लिखते चलना है ऐसे ही। It is the process of changing fibre into yarn. Spinning draws out short fibres. Spinning से क्या होता है, ये ड्रॉ आउट करते हैं हम छोटे छोटे फाइबर्स को from the cotton wool, cotton wool से, और ट्विस्ट करते हैं उनको इनटू लॉन्ग कॉन्टीन्यूस थ्रेड में, और लॉन्ग कॉन्टीन्यूस थ्रेड बन जाता है हमारा यार्न, ठीक है। जैसे हाथ से बटते नहीं है मल मल के दोनों हाथों के बीच में रगड़ लो, इस तरीके से समझ लो, हाथ से नहीं होता ये process, but I am telling you इस तरह से क्या करता है इन्हें यार्न में कन्वर्ट कर दिया जाता है।
अब आइए यहाँ पर हैंडल नहीं, हैंड स्पिंडल और टकली एंड चरखा, ठीक है। हैंड स्पिंडल का ही दूसरा नाम है टकली और दूसरा हमारा क्या चरखा भाई, ये दो आपको याद रखने हैं। ये क्या है? ये two of hand operated devices हैं जो स्पिनिंग के काम आती हैं। इन रूरल एरियाज जैसे कि गांव वगैरह में पीपल स्टिल यूज़ करते हैं आज भी चरखे का फॉर मेकिंग थ्रेड, धागा बनाने के लिए, या फिर हम कह सकते हैं यार्न बनाने के लिए। यार्न थ्रेड एक ही बात है, धागा ही कहते हैं। फ्रॉम कॉटन से ये बनता है। Spinning of yarn on a large scale is done on spinning machine. अब ऐसे छोटे छोटे मतलब आप स्केल पे तो इतना ज़्यादा आप धागा नहीं निकाल सकते, तो उसके लिए बड़ी बड़ी मशीन्स होती हैं जिन्हें हम स्पिनिंग मशीन्स बोलते हैं। हमने देखा दो मशीनें यहाँ पर देखो, हैंड स्पिंडल और तकली, ये एक मशीन है जिसे हम हैंड स्पिंडल या फिर तकली बोलते हैं। दूसरा हमारा आता है चरखा, ठीक है, ये हैंड ऑपरेटिंग डिवाइसेस हैं। और दूसरा जो है हमारा स्पिनिंग मशीन्स होती हैं, ठीक है। हैंड ऑपरेटेड आए अगर तो हैंड स्पिंडल और टकली लिखना और दूसरा नाम लिखना नीचे चरखा, ठीक है। अब आते हैं, ये देखिए टकली का आपको तस्वीर भी दे रखा है, हो सकता है मैडम आपको तस्वीर भी दिखा दे और आपसे पूछ ले ये किस चीज़ की है और ये क्या है, हमारी स्पिनिंग मशीन है। चलो आगे देखते हैं। अब ये एक्टिविटी है, ये देखो एक्टिविटी तो आपको खुद ही पढ़नी होगी, है ना, वरना फिर बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। अब वीवर्स की बात करते हैं, वीविंग, ठीक है, वीवर्स तो करते हैं वीविंग का काम, राइट। तो चलो अब बात करते हैं, it is the process to convert yarn into cloth. एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें यार्न यानी कि जो धागा होता है उससे क्लोथ यानी कि कपड़ा बनाया जाता है। The process of arranging two sets of yarn together to make a fabric with the help of the handloom और पावर लूम, उसको हम बोलते हैं वीविंग का प्रोसेस। वीविंग का प्रोसेस क्या हुआ कि आपने क्या किया, आपने दो धागों को लिया और उससे फैब्रिक बनाया, ठीक है। प्रोसेस है arranging of two sets of yarn का, धागों को आपस में मिलाया और उससे क्लोथ बनाया, राइट, धागों को मिलाया और उससे क्लोथ बनाया। तो ये कौन सा प्रोसेस कहलाएगा, ये हमारा वीविंग का प्रोसेस कहलाएगा। और स्पिनिंग का प्रोसेस क्या होता है, जो छोटे छोटे फाइबर्स होते हैं उनसे धागा बनाया जाता है, यार्न बनाया जाता है। फाइबर से यार्न, यार्न से फिर हमारा ये क्लोथ बनेगा, right. The process to convert yarn into cloth, the process of arranging two sets of yarn together to make a fabric. दो सेट ऑफ यार्न को मिलाकर हमें फैब्रिक बनाना होता है with the help of handloom के हाथ से, तो है ना, मशीन हो गई या फिर पावर लूम से हम इसमें करते हैं। ऑन अ स्मॉल स्केल, अगर हम छोटे स्केल पे बात करते हैं तो हम हैंडलूम्स का यूज़ करते हैं। Point to be noted, right, याद कर लो इस पॉइंट को भी कि अगर हम स्मॉल स्केल पे बनाते हैं तो फिर हम हैंडलूम्स का यूज़ करते हैं। On a large scale cotton fabrics are made by big machines. Large scale पे बनाते हैं तो हमें बड़ी बड़ी मशीनों की ज़रूरत होती है that run on electricity, जो कि बिजली से चलती हैं। That runs on electricity. These machines are called power looms. Power, power बोले तो इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, तो पावर लूम से चलती हैं ये मशीनें, तो उनको हम बोलते हैं power looms. To understand weaving let us do the following activity that you need to you know Learn yourself और रीड योरसेल्फ, ऐसा कुछ खास नहीं होता, बहुत ही सिंपल सी एक्टिविटी है, हर एक के स्कूल में कराई जाती है, राइट। चलो आगे देखते हैं। In the same way two sets of yarn are woven to make a fabric. जैसा हमने एक्टिविटी में देखा कि दोनों को बुना हमने, ठीक है, और उससे फैब्रिक तैयार इसी तरह से किया जाता है। The yarn are much thinner, yarn जो होता है बहुत ही पतला होता है, then the paper strip. Paper की स्ट्रिप तो आपने बहुत चौड़ी ली होगी जब आपने ये एक्टिविटी करी होगी, लेकिन यार्न जो होता है वो बहुत ज़्यादा, बहुत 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 थिन होता है, बहुत पतला होता है, राइट। अब यहाँ देखते हैं निटिंग का प्रोसेस। निटिंग होता है जैसे दादी माँ स्वेटर बुनती है, this is what the process of knitting is. You must have seen a lady knitting a sweater. आपने ज़रूर देखा होगा लेडी को स्वेटर बुनते हुए और मफलर बुनते हुए with the help of two knitting needles, right. दादी माँ वगैरह को आपने देखा होगा, ठीक है, कि इस तरह से दो निडल लेकर वो क्या कर रही हैं, स्वेटर वगैरह बुन रही होती हैं। In knitting a single yarn is use to make a piece of fabric. देखो निटिंग के प्रोसेस में एक सिंगल यार्न से प्रोसेस किया जाता है। अब आइए knitting can be done by hands. Knitting जो होती है वो हाथ से भी की जाती है using knitting, knitting needles. Knitting की जो निडल होती है उससे की जाती है। आप सिंगल यार्न के साथ साथ आप ये भी सुन लो कि इसमें कई बार दादी नानी बनाती नहीं है, मिक्स्ड कलर के स्वेटर भी बनाती हैं, तो हम मल्टीपल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप जो है इसमें लिख कर जो आएंगे वो सिंगल यार्न ही लिख कर आएंगे, राइट। निटिंग के प्रोसेस में आप बुक में क्योंकि सिंगल यार्न दिया है इसलिए सिंगल यार्न ही लिखेंगे। समझने के लिए मैं आपको बता दे रही हूँ कि वो कई बार अलग अलग ऊन भी यूज़ करती हैं, उससे अलग अलग डिज़ाइन भी डालती हैं, ठीक है। Nowadays most of the knitting is done with the help of machine. अब देखो आज उतना तो नहीं रहा ये कल्चर हाथ से स्वेटर बुनने का, तो most of the you know knitting का जो प्रोसेस है वो मशीन से होने लगा है। अब आते हैं आगे जूट की बात करते हैं, ठीक है। अब आपको यहाँ पर देखो सारा आपको बता दिया कि प्रोसेस कैसे होता है। पहले गिनिंग होता है यानी कि कॉटन में से सीड्स हटाते हैं, फिर स्पिनिंग यानी कि यार्न से हम जो है सॉरी फाइबर्स से हम जो है यार्न बनाते हैं। उसके बाद होता है वीविंग जहाँ हम यार्न से फैब्रिक बनाते हैं। इसको अच्छे से बना के आना एग्जाम में, अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आए जहाँ आपको लग रहा है कि आप बना सकते हो, ज़रूर बना के आना, मार्क्स अच्छे मिलने वाले हैं। चलो अभी आप बात करते हैं हम जूट की। Jute is a long soft shiny plant fabric. Jute जो होता है वो एक लंबा सॉफ्ट शाइनी माना चमकीला प्लांट फाइबर होता है। जूट प्लांट पे से ही मिलता है हमें, ऑब्टेन्ड होता है from the stem of the jute plant. कहाँ से होता है, प्लांट के किस पार्ट से आता है, ये भी एक क्वेश्चन बन के आ सकता है, ठीक है। स्टेम ऑफ जूट प्लांट से हमें ये मिलता है। कॉल्ड पैटसन और पाट इन हिंदी। पैटसन और पाट किसका नाम है, टिक मार्क में आ सकता है। It is called golden fibre. ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि गोल्डन फाइबर किसे कहा जाता है, कॉटन को, जूट को। ऐसे वन वर्ड में भी आ सकता है, एमसीक्यू में भी आ सकता है, ठीक है। तो हमें पता ही है कि भैया किसको कहा जाता है भाई? जूट को कहा जाता है golden fibre. Very important, very very important. The most useful properties of jute are its biodegradability, क्योंकि ये प्रकृति में घुल मिल जाता है तो ये ही इसकी सबसे बढ़िया प्रॉपर्टी है। दूसरा ड्यूरेबिलिटी है ना, अगर प्रॉपर्टीज इसकी लिखने के लिए आएंगी तो क्या लिखोगे? तीन पॉइंट लिखना आप, बायोडिग्रेडेबिलिटी, ड्यूरेबिलिटी। ड्यूरेबिलिटी खूब मजबूत होता है जूट के, तो you know बोरे बनाए जाते हैं, उन बोरों में आलू प्याज ढेर भर लिया जाता है, फिर भी वो फटते नहीं हैं, तो ड्यूरेबल बहुत होते हैं और स्ट्रेंथ इनकी बहुत ज़्यादा होती है, ताकत इनमें बहुत होती है, राइट, बड़े मजबूत होते हैं। In our country jute is cultivated in, यहाँ से भी जूट में से क्वेश्चन आ सकता है कि कहाँ कल्टिवेट होता है, वेस्ट बंगाल में होता है। और इंडिया जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जूट का, again a very important point, ठीक है, इंडिया जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जूट का। Assam and Bihar in the low laying areas around the river Ganga and river Brahmaputra इसको कल्टिवेट किया जाता है, ठीक है। कहाँ कहाँ किया जा रहा है? बंगाल में, असम में, बिहार में, ठीक है। असम और बिहार में कहाँ? जो लो लेइंग एरिया है नदी, गंगा नदी के किनारे, गंगा और ब्रह्मपुत्र के किनारे किनारे। It needs a well drained fertile soil. इसे कैसी मिट्टी की ज़रूरत पड़ती है? इसे मिट्टी चाहिए वेल ड्रेन्ड, यानी कि आप पानी डालें और पानी उसमें रुके नहीं, वो बह जाए, ठीक है। जैसे स्लोपी एरियाज में चाय उगाते हैं ना कि पानी बह जाता है उसमें से, ऐसे ही कुछ वेल ड्रेन्ड फर्टाइल, फर्टाइल होती है उपजाऊ मिट्टी, फर्टाइल सॉइल इसको चाहिए, जैसे कि एल्यूवियल सॉइल। बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है, ध्यान दीजिए। कॉटन उगता है ब्लैक सॉइल में, जूट उगता है एल्यूवियल सॉइल में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। चलो आगे देखते हैं। Jute cultivation needs hot and humid climate, climate पूछे जाते हैं, हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट इसको चाहिए होता है। और हाई रेनफॉल, इसको बारिश बहुत चाहिए होती है, लगभग 200 सेंटीमीटर इसको बारिश चाहिए ड्यूरिंग the growing period, उस पीरियड में जब ये ग्रो हो रहा होता है। India is the largest producer of jute products. India जो है वो सबसे बड़ा you know producer है, बनाने वाला है जूट प्रोडक्ट्स को in the world, followed by Bangladesh, right. Bangladesh भी करता है और इंडिया तो लार्जेस्ट ही है। About 85% of the world's jute cultivation is concentrated in the Sundarban Delta. Again, very important. ठीक है, delta in India, West Bengal and Bangladesh. यहाँ से भी क्वेश्चन बन के आ सकता है। नेक्स्ट आते हैं कल्टीवेशन ऑफ जूट के ऊपर। The seeds of jute are sown in March और अप्रैल। जो बीज होते हैं इसके मार्च और अप्रैल में बोए जाते हैं। It is a rainy season crop. और ये कौन सा सीजन क्रॉप कहलाती है? Jute is a rainy season crop. Multiple choice में मैम बना सकती हैं समर सीजन क्रॉप, है ना, या फिर विंटर सीजन क्रॉप, या फिर रेनी सीजन क्रॉप। तो jute is a rainy season crop. Jute plant grow six to eight feet in height, छः से बारह फीट की इनकी हाइट रहती है, ठीक है। It bears yellow flowers, इसके ऊपर जो है पीले रंग के फूल आते हैं। The plants are cut during the flowering stage. जब इन पे फूल आने लगते हैं तो इनकी आ जाती है काटने वाली टाइम, लाइक काटने वाली स्टेज तक पहुंच जाते हैं। This is because good quality jute is obtained from its young stem. अगर ये लगे लगे बुढ़े हो गए ना, प्लांट ज़्यादा पुराना हो गया तो इतनी बढ़िया क्वालिटी नहीं आएगी, राइट।
अदरवाइज क्या होगा, stem becomes very hard and it is difficult to remove fibres from it. लेकिन अगर हमने इसको टाइमली नहीं कटिंग करी इसकी, तो क्या होगा कि लगे लगे ये बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएंगे और फिर इनके अंदर से जो फाइबर्स हम निकालेंगे वो निकालने का प्रोसेस बहुत टफ हो जाएगा। After harvesting the stalks of the plants are tied into bundles. आपने कटिंग करी, कटिंग करने के बाद हम इनको बंडलों में रखते हैं, बांधते हैं and left in stagnant water, और इनको जो है रुके हुए पानी के अंदर डाल दिया जाता है। आपने गट्ठर बनाया, बनाने के बाद इसको रुके हुए पानी में डाल दिया, पॉन्ड वगैरह में, अबाउट ट्वेंटी डेज के लिए, बीस दिन के लिए इनको लगभग रुके हुए पानी में इनको डाल दिया जाता है। इन स्टिग्नेंट वाटर क्या होता है, बैक्टीरिया ग्रो होते हैं आसानी से, है ना। So the sticky matter that holds the fibres, वो जो चिपचिपाहट, जो गोंद स्टिकी मैटर इनके अंदर रहता है, जिसने फाइबर को पकड़ के रखा है इनर पार्ट से स्टेम के, eaten away by the bacteria. अब क्या होता है, स्टिग्नेंट वाटर में बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरिया इनके अंदर जो गोंद होती है, स्टिकी चीज़ें होती हैं, उसको खा लेती हैं, और इस प्रोसेस को पूरा हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं रेटिंग। ठीक है, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, रेटिंग बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़। ठीक है, आप आपने अच्छे से प्रोसेस भी समझ लिया क्या हुआ। हमने कटाई करी, यंग प्लांट को काटा, यंग कब काटा, जब फ्लावरिंग स्टेज में आया था, येलो फ्लावर्स आते हैं। ठीक है, काटने के बाद हमने क्या किया, बंडल बनाए, बंडल बना के हमने क्या किया, उसको पॉन्ड वगैरह में डाल दिया। कितने दिन के लिए, बीस दिन के लिए। क्यों डाला, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही स्टिकी जो है एक पदार्थ होता है, जिसमें क्या होता है, अगर रुका हुआ पानी है तो उसमें बैक्टीरिया ग्रो कर जाएंगे, बैक्टीरिया क्या करेंगे, उस स्टिकी चीज़ को खा लेंगे। खाने के बाद क्या होगा, फिर ऑब्वियस सी बात है फाइबर्स जो है वो स्टिकीनेस ही खत्म हो गई उसकी, तो वो अलग अलग हो जाएंगे। इस पूरे प्रोसेस को हम रेटिंग का प्रोसेस बोलते हैं। When the stems rot, जब जो स्टेम होती हैं वो सड़ जाती हैं, the fibres are separated by hand. तब हम उन फाइबर्स को हाथ से अलग कर लेते हैं। चिप, जैसे आप कोई चीज़ चिपकी हुई है गोंद से, गोंद ही हट जाए तो क्या होगा, आप वो अलग अलग हो जाएगी। सेम एज इसमें भी होता है। The fibres so obtained are dried. अब जो ऑब्टेन किया जाता है फाइबर उसको हम सुखाते हैं in the sun and tied into small bundle. उनको छोटे छोटे बंडल में हम बांध देते हैं, टाई कर देते हैं। These bundle are sent to the mills. अब इन बंडलों को हम क्या करते हैं, मिल में भेज देते हैं। ये देखिए जूट बैग और जूट बास्केट दिखा रखे हैं आपको। ये देखो ये पूरा प्रोसेस चल रहा है यहाँ पे, breaking the jute plants and you know stripping the fibre, fibres की स्ट्रिप्स बना रहे हैं ये। अब they are then spun, वहाँ जब ये फैक्ट्रीज में पहुँच जाते हैं तो वहाँ पर ये स्पन होते हैं एंड वुवन किए जाते हैं, बुने जाते हैं into textile at the mills. ठीक है, आगे देखते हैं यूजेस क्या हैं जूट के। Jute is the second most important fibre after cotton. Cotton number one जो अपने को चाहिए ही चाहिए, सेकेंड नंबर पे है जूट के बिना काम नहीं चलेगा। ठीक है, कहाँ jute is the second most important fibre after cotton. It is used for making gunny bags और सैक्स, जिन्हें हम बोरे बोलते हैं, उन्हें बनाने के काम आता है। High quality jute is woven into curtain. अच्छी क्वालिटी का जो जूट होता है उससे तो पर्दे भी बनाए जाते हैं, कारपेट यानी कि कालीन भी बनाए जाते हैं, चेयर की कवरिंग बनाई जाती है, पैकिंग ऑफ लाइम लाइनोलियम, उसकी पैकिंग पैकिंग के लिए भी काम आता है। Shopping bags, table mats, jute bags, jute beads, ठीक है, and jewellery are also made up of jute. ये सारी चीज़ें भी बनाई जाती हैं। बिल्कुल आप इनके जो हैं पॉइंट याद कर सकते हो, कुछ सारे ज़रूरी नहीं है, बट स्टिल जितने ज़्यादा आप लिख कर आओगे उतने अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो क्या क्या बन सकता है, शॉपिंग बैग्स बन सकते हैं, टेबल मैट्स बन सकती हैं, जूट बीड्स बन सकती हैं, ज्वेलरी भी बनती है, पता है, और ये सब भी जूट से बनाए जाते हैं। आजकल तो बहुत मतलब एकदम फैशन है इस तरह की चीज़ों का। Jute bags are also extensively used in packing materials, ठीक है, जैसे कि गेहूं को पैक करने के लिए, ज्वार को, मक्का को बहुत सारा इकट्ठा पैक करते हैं ना, पचास पचास किलो, तो फिर क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है, ड्यूरेबल बहुत होता है, ठीक है, तो क्या करते हैं हम इनको यूज़ करते हैं इसी वजह से। ये तो एक्टिविटी है, ये आपको खुद ही पढ़नी होती है। अब आ जाते हैं यहाँ तक, यहाँ सारी एक्टिविटी है ना, राइट, सारी एक्टिविटी है ये। सम अदर यूजफुल फाइबर्स, कुछ और यूजफुल फाइबर्स भी हैं, जैसे कि wool. Wool is obtained from the fleece of sheep, ठीक है, देख रहे हो आप इसकी शीप के बॉडी पे कैसे वूल आया हुआ है, ठीक है, आप काटते हो उसको दर्द नहीं होता वैसे, ठीक है, बता देती हूँ आपको, जैसे आपके बाल कटते हैं तो आपको दर्द नहीं होता, ऐसे इसकी बॉडी पे भी निकालते हैं तो फिर इसको दर्द नहीं होता, ठीक है। Removing the fleece from sheep is called, ये भी आ जाता है, पूछ लिया जाता है, उसको हम शेयरिंग बोलते हैं, राइट। इनकी बॉडी पे से इसको रिमूव करा जाता है जब इस ऊन को, after shearing the wool is clean, क्योंकि गंदी होती है तो इसको क्या करेंगे हम, शेयरिंग के बाद इसको क्लीन किया जाता है, and then combed it to machine, ठीक है, मशीन में इसको कॉम्बिंग की जाती है जिससे धागे जैसे बन जाए। देयरफॉर इसी वजह से the wool is spun into fibres. इस तरीके से क्या होता है, वूल जो होती है वो फाइबर्स बन जाते हैं, ठीक है, फाइबर्स यानी कि एक तरीके से धागे की तरह आ गए, पूरा एक फाइबर तैयार हो गया हमारा, which are the knitted to make woollen clothes. और इसके बाद फिर हम इससे बुनाई करते हैं और ऊनी कपड़े बनाते हैं। अर्लियर बाय हैंड्स बनते थे, आज जो है वो मशीन से बनते हैं। सिल्क की बात करें तो silk was first develop into China. सबसे पहले सिल्क जो है वो चाइना में डेवलप्ड हुआ था। It is also obtained from cocoon of the silk worm. सबको पता है कि सिल्क कहाँ से आती है, cocoon of the silk worm से आती है। Each silk worm spins a thread up to 800 metre. Each जो सिल्क वॉर्म होता है, हर एक सिल्क वॉर्म जो होता है वो स्पिन कर लेता है थ्रेड लगभग 800, you know 800 metre लंबा तक अपने कुकून से बना लेता है, ठीक है। टू मेक अ कुकून, उसको 800 मीटर का धागा लगता है अपने ऊपर लपेट लपेट के कुकून बनाने में अपना, ठीक है। अब the cocoon is boiled in water. Cocoon को क्या करते हैं, उठाते हैं और पानी में डाल देते हैं, इससे किल हो जाता है अंदर जो वॉर्म होता है। ये देखो ऐसे होता है, ये वॉर्म है, ये अपने मुंह से कुछ लार निकालेगा और इसे लपेटे जाएगा अपनी बॉडी के ऊपर। लगभग 800 मीटर का इसका धागा इसकी बॉडी पे ऐसे लपेट जाता है। अब जब ये तैयार हो जाता है तो उठा के इसको क्या करते हैं, है तो थोड़ा सा बड़ा निर्दयी वाला प्रोसेस, इसको उठा के बॉईल कर देते हैं। इससे अंदर जो कीड़ा होता है वो मर जाता है और धागा हम यूज़ कर लेते हैं। It is then unwounded, इसको खोल दिया जाता है to get the silk fibre. क्या क्यों खोलते हैं हम? सिल्क फाइबर प्राप्त करने के लिए। Again a important definition, the rearing of silk worm for production of silk is called sericulture.
सिल्क वॉर्म को पालना, रेयरिंग करना बहुत लार्ज स्केल पे होती है ये, ठीक है, इसे सेरिकल्चर कहते हैं। ज़रूरी नहीं कि लार्ज स्केल पे हो, बट जो सिल्क वॉर्म है उसको पालने का जो प्रोसेस होता है उसको हम बोलते हैं सेरिकल्चर। हाँ, लेकिन यह याद रखिएगा कि इस, इस तरह के डेफिनेशंस जो हैं वो एग्जाम में काफ़ी पूछी जाती हैं, ठीक है। अब researchers has developed a complete fabric called, क्या बोलते हैं उसको, क्वांटम स्लिथ, इसकी स्पेलिंग याद कर लेना भाई, stealth, and that can you know make soldiers completely invisible. अच्छा, ये भी, ये तो एक बड़ा अच्छा सा फैक्ट हो गया। कैसा हो जाएगा इंसान जो है, कैसा हो जाएगा भाई, जैसे मिस्टर इंडिया होते हैं ना, बस वैसे ही हो जाएगा, ठीक है। ये इनविजिबल हो जाएगा अपने बैटल फील्ड में, युद्ध फील्ड में, बाय ब्लेंडिंग लाइट, इससे लाइट ब्लेंड हो जाएगी बिल्कुल, वेव्स अराउंड एंड जो भी उसमें आ रही है। It is light weight, ये बहुत ही हल्का होता है एंड क्वाइट एक्सपेंसिव। हाँ, ऑब्वियसली बात है कि भाई इतनी बढ़िया चीज़ है तो एक्सपेंसिव तो होनी ही है। इसको बोलते हैं क्वांटम स्टेल्थ, ठीक है। वैसे स्पेलिंग याद कर लेना, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम हो सकती है इसके। अब आगे आते हैं हिस्ट्री, ठीक है। अभी भी चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ, लगभग एक घंटा हमारा होने वाला है, कोशिश करती हूँ बस फिनिश करने वाली हूँ क्योंकि चैप्टर तो खत्म होने वाला है। The earlier humans did not know much about clothes. पहले के टाइम में ना बस लोगों को कपड़े के बारे में ज़्यादा जानकारी तो थी नहीं, कपड़ा ही नहीं था, ठीक है। तो क्या करते थे, it is said, ऐसा कहा जाता है कि ड्यूरिंग those days people जो हैं वो बार्क ऑफ ट्रीज से, you know large leaves से अपने आप को कवर कर लेते थे। They started using animal skin, इन्होंने एनिमल की स्किन को यूज़ करना शुरू किया फॉर क्लोथिंग अबाउट तीस साल पहले, तीस हज़ार साल पहले, ठीक है। तीस हज़ार साल पहले इन्होंने क्या किया, जानवरों की खाल से भी अपने शरीर को ढकना शुरू कर दिया था। They wore animal skin and wrap fur around their bodies, देख रहे हो इस तरह से अपनी बॉडी को ये ढक लेते थे, रैप कर लेते थे। इससे क्या होता था, to keep themselves warm during winters, ठंड के टाइम पे ये अपने आप को वार्म रखते थे इस तरह से। After people begin to settle in agriculture, जब लोगों ने शुरू किया एग्रीकल्चर तब उन्होंने अपने आप को सेटल करना शुरू किया, कम्युनिटीज़ बनी and they learn to weave twigs. उन्होंने सीखा किस तरह से जो तिनके होते हैं उनको आपस में बुना जाए, you know, and grass जो होती है उससे मैट्स वगैरह बनाई जाए, जो तिनके होते हैं घास वगैरह के, और उससे बास्केट बनाई जाए। लेटर फिर भी धीरे धीरे क्या हुआ, ह्यूमंस जो हैं उन्होंने डेवलप कर ली टेक्निक फॉर स्पिनिंग की और फिर वीविंग की क्लोथ को, and from the fluffy substances से फॉर द कॉटन प्लांट्स जो मिल, वहाँ से मिलते थे। अब the clothing was invented between fifty thousand years लेकर वन लाख ईयर्स एगो, ठीक है, ये याद कर लेना कब इन्वेंट हुई थी, और इन एंशिएंट इजिप्ट में हुई थी। Cotton and flax plants were cultivated near the river Nile. Cotton और फ्लेक्स प्लांट्स जो थे वो कहाँ कल्टिवेट होते हैं, नियर नाइल, सॉरी सॉरी यार, जो नाइल नदी है उसके किनारे। And use for making fabrics, उनका यूज़ किया गया था फैब्रिक्स बनाने के लिए। इन इंडिया अगर हम बात करते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पता है। इन इंडिया अगर हम बात करते हैं तो यूज़ ऑफ कॉटन स्प्रेड हुआ था लगभग तीन हज़ार साल पहले। In China silk worms were domesticated, China में सिल्क वॉर्म डोमेस्टिकेट किया गए थे, पाले गए थे तो प्रोड्यूस सिल्क फाइबर्स। ध्यान रखना कहाँ पाले गए थे पहले, चाइना में। Domestication of the silk worm in China start हुआ था लगभग तीस हज़ार, तीन हज़ार साल पहले, तीन हज़ार बी सी ई, राइट, तीन हज़ार बी सी ई, इसको याद कर लेना ऐसे ही।
The fabrics sorry the fibres were then spun into thread इसको बुना जाता है which were woven to make silk form इसको से फिर इसका सिल्क फॉर्म बनाया जाता है। सिल्क क्लोथ बनाया जाता है। ऐसा लग रहा है मैं थक गई हूँ अब हाँ। चलो कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। Earlier stitching was not known भाई पहले के लोगों को सिलना तो आता नहीं था तो women used to wear sari and man used to wear dhoti, क्योंकि सिलना कुछ आता नहीं, सीधा सीधा ऐसे ही पहन लिया। These clothes were not stitch इस तरह के कपड़ों को स्टिच नहीं किया जाता था। They were just wrapped around the body इनको बॉडी के अराउंड बस ऐसे ही रैप कर लिया जाता था। इवन टुडे अगर हम बात करते हैं तो साड़ी, धोती, लुंगी, ये सब यूज़ किए जाते हैं अनस्टिच क्लोथ्स की तरह। With the invention of the sewing needle जब सिलने वाली जो है सुइयाँ आई तो पीपल ने स्टार्ट किया स्टिचिंग को स्टिचिंग फैब्रिक्स को टू मेक क्लोथ कपड़ा बनाने के लिए। Today various stitch cloth such as जैसे जीन्स हो गई सूट्स हो गए शर्ट्स हो गए ट्राउजर्स हो गए, बहुत पॉपुलर हैं at present there is a large variety of fabrics to choose from मतलब बहुत वैरायटी है, हम कुछ भी चूज़ कर सकते हैं। About thirty five thousand years old stitching needles made up of bones अच्छा जी, पैंतीस हज़ार साल पहले जो सुइयाँ बनी थी ना, वो किससे बनी थी? स्टिचिंग निडल्स बनी थी बोन्स से एंड आइवरी से बनी थी। ये डिस्कवर किया गया है इंडिया में राइट फिनिश होता है हमारा ये चैप्टर और ये देखो, ये बहुत बढ़िया आपको एक फैब्रिक्स का पूरा जो फाइबर टू फैब्रिक तक के जो सफ़र है, उसका फ्लो चार्ट आपको बना के दिखाया हुआ है। ठीक है, इस तरह से आप अपने एग्जाम में बना सकते हैं। That's all in this video video अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बाकी जितने भी बच्चे आपके फ्रेंड्स हैं उनको मदद कीजिएगा वीडियो को शेयर करके। Thank you so much bye bye.